नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। इतिहास के प्रश्न लेकर आए हैं, इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एक एक प्रश्न अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं। हर प्रश्न इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए आपका। ध्यान से बिल्कुल एकाग्रता से पढ़िएगा। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? तो पंद्रह ईस्वी में लड़ा गया। भारत में रेल यातायात का आरंभ किस गवर्नर जनरल द्वारा किया गया था? लॉर्ड डलहौजी द्वारा किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिन आखिरी था। कुतुब मीनार का मुख्य भाग किसने बनवाया था? तो इल्तुतमिश के द्वारा बनवाया गया था। कांची के मुक्तेश्वर मंदिर तथा बैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो पल्लव वंश के नंदीवर्मन ने करवाया था। प्राचीनतम सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो आहत सिक्का कहा जाता था। विश्व दुखों से भरा है का सिद्धांत महात्मा बुद्ध ने कहां से ग्रहण किया था? तो उपनिषद से ग्रहण किया था। चोल काल में ब्राह्मणों को दी गई कर मुक्त भूमि क्या कहलाती? चतुर्वेदी मंगलम कहलाती थी। बंगाल का कौन सा राजवंश कन्नौज के त्रिकोणात्मक संघर्ष में भागीदार था? तो पाल वंश था। विजयनगर के चौथे राजवंश आराविडु वंश की स्थापना तिरुमल ने कब की थी? तो तिरुमल ने आराविडु वंश की स्थापना 1570 में की थी। नगर इतनी पूरी तरीके से उजड़ गया था कि नगर की इमारतें और महल के आसपास के इलाकों में एक बिल्ली या कुत्ता भी नहीं बचा था। सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा राजधानी स्थानांतरण के बारे में वक्तव्य ये किसने बोला था? तो जियाउद्दीन बर्नी ने यह वक्तव्य बोला था। भूमि की माप के आधार पर भू राजस्व का निर्धारण और प्रति बिस्वा उपज का आकलन सबसे पहले किस सुल्तान के द्वारा कराया गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी के अधीन ये कराया गया था। किसके नेतृत्व में उन्नीस सौ सैंतीस में अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन का आयोजन आयोजन किया गया था? तो राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में इसको आयोजन किया गया था। शिशुनाग वंश के किस शासक के समय वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था? तो कालाशोक के समय द्वितीय बौद्ध संगति हुई थी। उस मुगल महारानी का नाम बताइए जिसका नाम फरमानों तथा सिक्कों पर अंकित होता था। तो नूरजहां का नाम अंकित होता था। हाइडेस्पीच का युद्ध या झेलम का युद्ध 326 बीसी में किसके मध्य हुआ? तो सिकंदर और पोरस के मध्य हुआ था। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की ओर से लड़ते हुए मरने वाला मुसलमान सेना नायक कौन था? तो इब्राहिम गर्दी मर गया था पानीपत के तृतीय युद्ध में। बौद्ध गया में स्थित एक बोधि वृक्ष जिसके नीचे बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, किस शासक द्वारा कटवाया गया था? तो गौड़ के राजा शशांक के द्वारा वो वृक्ष कटवा दिया गया था। वह स्तंभ कहाँ है जिस पर अशोक की शांति संदेश तथा समुद्रगुप्त की सैन्य विजय का विवरण दोनों मिलते हैं? तो प्रयाग स्तंभ में मिलते हैं दोनों के विवरण। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि दी गई थी? तो मोहम्मद हुसैन को जरी कलम कहा गया था। शेरशाह की मृत्यु उसकी अपनी अंतिम विजय के समय हो गई थी। अंतिम विजय कौन सी थी? तो कलिंजर का विजय थी शेरशाह की मृत्यु के समय। किस मुगल सम्राट ने 1717 ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में कर मुक्त व्यापार करने का आज्ञा पत्र दिया था? तो फर्रुखसियर ने यह आज्ञा पत्र दिया था।
चोल शासकों के समय बनी हुई प्रतिमाओं में सर्वाधिक विख्यात कौन सी प्रतिमाएं हैं? सबसे ज्यादा विख्यात है आपकी नटराज शिव की कांसे की प्रतिमाएं। महरौली अभिलेख से किस सम्राट के विषय में जानकारी मिलती है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के विषय में जानकारी मिलती है। आजीवक संप्रदाय का संस्थापक कौन था? तो मक्खली गोशाल आजीवक संप्रदाय का संस्थापक था। किस शासक को बदायूनी ने इस्लामी विरोधी कहा? तो अकबर को अदा जो है अकबर ने बदायूनी को इस्लामी विरोधी कहा था। तोलकपियम क्या है? तो संगमकालीन व्याकरण का ग्रंथ है तोलकपियम। शतपथ ब्राह्मण के रचयिता कौन थे? तो ज्ञात वल्लभ ये शतपथ ब्राह्मण के रचयिता थे। ज्ञान ही मोक्ष का मार्ग है, यह सिद्धांत किसका था? तो रामानुज दर्शन का यह सिद्धांत था। अकबर के समय गोंडवाना की स्त्री शासिका कौन थी? तो रानी दुर्गावती थी। अकबर के नवरत्नों में सर्वाधिक बुद्धिमान व्यक्ति कौन था? तो मुल्ला दो प्याजा सबसे बुद्धिमान व्यक्ति था। मित्र मेल या अभिनव भार संगठन के संस्थापक कौन थे? तो वीडी सावरकर ने यह संगठन बनाया था। बंकिम चंद्र चटर्जी ने किस उपन्यास में संथाल विद्रोह का वर्णन किया है? तो आनंद मठ में संथाल विद्रोह का वर्णन किया है। कौन सी संधि ने पेशवा बाजीराव द्वितीय के स्वतंत्र अस्तित्व को ही समाप्त कर दिया? तो बेसन की संधि ने। मौर्य प्रशासन में तीस सदस्यों का एक मंडल होता था। मंडल में छह समितियां होती थीं। यह किस क्षेत्रीय इकाई प्रशासनिक व्यवस्था को चलाते थे? तो ये नगर को चलाते थे। छह समितियां और तीस लोग मिलकर नगर को चलाते थे। चिटगांव शस्त्रागार लूट कांड का नेतृत्व किसने किया? तो सूर्य सेन ने किया था। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो अकबर द्वितीय ने सन 1830 की बात है। किस ग्रंथ को जो है द्वयाश्रय के नाम से भी जाना जाता है? तो कुमार पाल चरित को द्वयाश्रय के नाम से भी जाना जाता है। फिरोज तुगलक ने बड़ी संख्या में तांबा तथा चांदी के मिश्रण से निर्मित सिक्के जारी करवाए थे, जिनको क्या कहा जाता था? जिनको अद्धा या विख कहा जाता था। जलाली नाम के चौकोर आकार का रुपया किस मुगल शासक ने चलाया था? जो जलाली जो चलाया था ये अकबर ने चलाया था, ये चौकोर आकार का रुपया था। एडवर्ड टेरी नाम यूरोपीय यात्री किस मुगल शासक के शासनकाल में भारत आया था? तो एडवर्ड टेरी ये जहांगीर के शासनकाल में भारत आया था। वर्ष 1888 में इलाहाबाद में हुए कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो सदस्यों की संख्या 1248 थी। प्रथम नियमित ट्रेड यूनियन 1918 ईस्वी में मद्रास में टेक्सटाइल लेबर यूनियन के नाम से किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो वीपी वाडिया ने टेक्सटाइल लेबर यूनियन को स्टार्ट किया था। मुस्लिमों एवं भूस्वामियों के चुनाव क्षेत्रों से प्रत्येक निर्वाचन का प्रावधान किस ब्रिटिश अधिनियम द्वारा किया गया था? तो मार्ले मिंटो सुधार 1909। लेन पून ने किसके विषय में कहा था कि उसके नाम का अर्थ है भाग्यवान, पर उसका जीवन दुर्भाग्य की कहानी है। इतिहास में किसी भी सम्राट का ऐसा विरोधाभासी नाम नहीं मिलता, तो हुमायूं के विषय में यह कहा गया था। प्राचीन भारत के कौन से अभिलेख प्रथम पठित अभिलेख हैं? तो अशोक के अभिलेख सबसे पहले पठित अभिलेख हैं। किस वेद की विप्लाद एवं शौनक नाम की दो शाखाएं हैं? तो विप्लाद और शौनक अथर्ववेद की दो शाखाएं हैं। सर्वप्रथम किस इतिहासकार ने सैंडोकोटस तथा एंड्रोकोटस नामों का तदात्म्य चंद्रगुप्त के साथ स्थापित किया था? तो सर विलियम जोन्स ने कहा था।
अबू रेहान मोहम्मद किस इतिहास प्रसिद्ध लेखक का वास्तविक नाम है? तो अलबरूनी का वास्तविक नाम है अबू रेहान मोहम्मद। 1336 ईस्वी में स्वतंत्र विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किन्होंने की थी? तो हरिहर और बुक्का ने की थी। 27 दिसंबर 1911 में पहली बार जनगणमन कहां पर गाया गया था? सबसे पहली बार कलकत्ता अधिवेशन में। भारत में पहला समाचार पत्र किसने स्टार्ट किया था? तो जेम्स हिक्की या जेम्स ऑगस्ट हिक्की ने स्टार्ट किया था। The wheels of history नामक पुस्तक के लेखक कौन है? राम मनोहर लोहिया ने यह पुस्तक लिखी है। पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी पोस्ट ऑफिस के लेखक हैं। किसे इस्पात का चौखटा स्टील फ्रेम की संज्ञा दी गई थी? तो भारतीय नागरिक सेवा को। गोदान किसकी रचना है? तो मुंशी प्रेमचंद्र जी की रचना है गोदान। भारत भारती के रचनाकार कौन है? मैथिली शरणगुप्त जी हैं। सैंडलर आयोग का संबंध किससे था? शिक्षा से सैंडलर आयोग का संबंध था। ब्रिटिश में, ब्रिटिश ने भारत में प्रांतीय स्वायत्तता कब लागू की थी? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के थ्रू। खिलाफत आंदोलन का आरंभ किसने किया था? अली बंधुओं ने खिलाफत आंदोलन का आरंभ किया था। भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सिविल सेवाओं का सूत्रपात किया। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की? तो शिशिर कुमार घोष ने अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की। झंडा गीत किसने लिखा था? तो श्यामलाल गुप्त पार्षद ने झंडा गीत लिखा था। नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांतता स्वीकार किया गया था तो अठारह सौ तिरपन में सिद्धांतता स्वीकार किया गया था। किस अधिनियम के तहत लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्द करने का अधिकार मिला था? तो 1786 का एक्ट राइट आंसर हो जाएगा। उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं। भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया? अरुणा आसफ अली ने दिया। वंदे मातरम गीत लिखा था तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम गीत लिखा था। किस वर्ष उड़ीसा बिहार से पृथक हुआ था? 1936 में उड़ीसा बिहार से पृथक हुआ था। 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा इसको रद्द किया गया था। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया? तारकनाथ दास ने फ्री हिंदुस्तान अखबार स्टार्ट किया था अमेरिका में। इंडियन अनअरेस्ट का लेखक कौन है? तो इंडियन अनरेस्ट, अनरेस्ट का लेखक वैलेंटाइन शिरोल हैं। स्वदेश वाहिनी के संस्था, संपादक कौन थे? तो के रामकृष्ण पिल्लई स्वदेश वाहिनी के संस्थापक थे। किस भाषा में द इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छपता था? तो सभी भाषाओं में छपता था, तमिल में नहीं छपता था, याद रखिएगा the Indian opinion. Hunter commission की रिपोर्ट में किसके विकास पर विशेष जोर दिया गया है? तो प्राथमिक शिक्षा के विकास पर जोर दिया गया है। किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? तो वेलेजली ने। कौन भारत में मुसलमानों की उच्च शिक्षा के लिए पद प्रदर्शक रहे? तो सर सैयद अहमद खां। किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई। पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक जी।
स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? सी राजगोपालाचारी जी अंतिम गवर्नर जनरल थे। गोदान और गमन दोनों एक ही लेखक की रचना है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है मुंशी प्रेमचंद्र। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू पुस्तक किसने लिखी? मदन मोहन मालवीय जी ने। Guilty man of the India's partition पुस्तक के ये किसने लिखी है? तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी ने पुस्तक लिखी है। किस विद्रोह को बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में उल्लेख किया है इसका? तो संन्यासी विद्रोह का उल्लेख किया है आनंद मठ में। Lectures lectures from Colombo to Almora किस एक के अनुभवों पर आधारित है? स्वामी विवेकानंद जी के अनुभव पर आधारित है। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट आधार बनी थी तो भारत सरकार अधिनियम 1919। अठारह की वुड विज्ञप्ति या वुड डिस्पैच में अभिव्यक्त शिक्षा का लक्ष्य क्या था? तो भारत में पाश्चात्य संस्कृति का विस्तार इसका लक्ष्य था। भारत के विभाजन को टालने का अंतिम अवसर समाप्त कब हो गया था? तो कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही। गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह की रचयिता कौन है? तो सरोजिनी नायडू की ये कविता संग्रह है गोल्डन थ्रेशोल्ड। 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कौन सी विशेषता नहीं है? तो केंद्र के साथ ही राज्यों का द्वैत शासन, ये विशेषता नहीं है। भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक कौन सा चला था? तो 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट। कांग्रेस के नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरीके से थे? तो सरदार पटेल जी। लॉर्ड मैकाले संबंधित हैं तो अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित हैं। किसने सुबह आजादी नामक कविता लिखी है? तो फैज अहमद फैज ने सुबह आजादी नामक कविता लिखी है। भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास, मुंबई की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अठारह में इन तीनों की स्थापना हुई थी। किसने सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने सोम प्रकाश। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 ने। वैदिक काल में पणि नाम से जाने गए समुदाय का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो व्यापार था। ऋग्वेद में पुत्री के लिए किस शब्द का प्रयुक्त शब्द दुहिता का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो गाय का दोहन करने वाली दुहिता कहलाती थी। संगम युग में तमिलों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? तो मुर्गन। मोहम्मद बिन तुगलक ने किस धातु में सांकेतिक सिक्कों सिक्कों का प्रचलन किया था? तो कांस्य में। गुजरात को जीतकर किसने उसे दिल्ली सल्तनत में शामिल किया? अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात को जीतकर दिल्ली सल्तनत में शामिल किया। अमीर खुसरो को किस गायन शैली का जन्मदाता माना जाता है? तो कव्वाली शैली का जन्मदाता माना जाता है। कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी समाधि कहाँ बनाई गई? तो मगहर में बनाई गई थी। अकबर नामक के प्रख्यात लेखक अबुल फजल की हत्या किसने की? तो वीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की हत्या की। बागी शहजादे खुसरो को आश्रय देने के लिए जहांगीर ने किस सिख गुरु को मृत्युदंड दिया था? तो गुरु अर्जुन देव को मृत्युदंड दिया था। पांडवों का उल्लेख सर्वप्रथम किस विदेशी यात्री ने किया? तो मार्को पोलो ने किया। व्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? तो विपाशा व्यास नदी का प्राचीन नाम था।
छठी शताब्दी ईसा पूर्व में वत्स महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो कौशाम्बी वत्स महाजनपद की राजधानी थी। पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना किसने की? तो उदयन ने पाटलिपुत्र नामक नगर बसाया। मगध का प्रथम राजवंश कौन था? तो हर्यक वंश सबसे पहला राजवंश था। तुगलक वंश का प्रथम एवं अंतिम शासक कौन था? तो गयासुद्दीन तुगलक प्रथम और महमूद तुगलक अंतिम शासक था। तारीख ए फिरोज शाही की रचना किसने की? तो तारीख ए फिरोज शाही जिया, जियाउद्दीन बर्नी ने की थी। हजारा स्वामी मंदिर का निर्माण विजयनगर साम्राज्य की किस शासक ने कराया? तो हजारा स्वामी, इसका निर्माण कराया था किस कृष्णदेव राय ने। सम्यक विश्वास, सम्यक ज्ञान और सम्यक कर्म नाम के त्रिरत्न का उल्लेख कहाँ मिलता है? तो महावीर की शिक्षाओं में मिलता है त्रिरत्न का उल्लेख। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख कौन था? तो मीर बख्शी सैनिक विभाग का प्रमुख था। किस मुगल शासक के शासनकाल में स्थापत्य कला अपनी चरम पर पहुँची? तो शाहजहां के समय। वास्को डी गामा ने भारत का समुद्री मार्ग उत्तमाशा अंतरीप होकर ढूंढा और सबसे पहले कहां पहुँचा? तो सबसे पहले वास्को डी गामा पहुँचा था कालीकट। गांधार शैली किस राजाओं के शासनकाल में विकसित हुई? तो कुषाणों के शासनकाल में विकसित हुई। रॉयल एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो सर विलियम जोन्स। मध्यकालीन भारत में किस शासक ने सड़क निर्माण हेतु ख्याति प्राप्त की? तो शेरशाह सूरी ने। मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया? तो तराइन के द्वितीय युद्ध में हराया था पृथ्वीराज चौहान को। कौन हिंदू राजा हर चौथे वर्ष प्रयाग में अपना सारा धन दान कर देता था? तो हर्षवर्धन। खानवा के युद्ध में पराजय से मेवाड़ की सत्ता को बहुत आघात पहुँचा। इस युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? तो बाबर ने पराजित किया था। सिकंदर ने, सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस निकेटर और मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त के बीच युद्ध कब हुआ था? तो 305 ईसा पूर्व। बोधिसत्व किसे कहते हैं? तो मोक्ष प्राप्त करने वाले व्यक्ति जो मुक्ति के बाद भी मानव जाति को उनके दुखों से छुटकारा दिलाने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं, उनको कहा जाता है बोधिसत्व। मेहरौली स्तंभ लेख किसका है तथा उसे दिल्ली कौन लाया था? तो मेहरौली स्तंभ लेख जो है आपका ये चंद्रगुप्त द्वितीय का अभिलेख है और इसे फिरोज तुगलक के समय दिल्ली या मेहरौली में स्थापित किया गया था। अमोघ वर्ष प्रथम किस वंश का शासक था? उसने किस ग्रंथ की रचना की? तो राष्ट्रकूट वंश की रचना की और कवि राजमार्ग। सोमनाथ कहाँ है? उस पर महमूद गजनवी का आक्रमण कब हुआ और उस समय वहां का शासक कौन था? तो सोमनाथ गुजरात में काठियावाड़ में है। ये जो है दस हजार, एक हजार, एक हजार पच्चीस ईस्वी में महमूद गजनवी के द्वारा इस पर आक्रमण किया गया और वहां का उस समय शासक था भीमदेव। मोहम्मद गौरी भारत से वापस जाते समय अपना साम्राज्य किसे सौंप कर गया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को सौंप कर गया था। चौथ और सरदेशमुखी क्या थे? तो यह मराठों द्वारा वसूले जाने वाले चौथ में राजस्व कर और सरदेशमुखी में राजस्व का दस परसेंट चौथा, चौथ में राजस्व का चौथा भाग और सरदेशमुखी में दसवां भाग वसूला जाता था। शाहजहां द्वारा निर्मित दो प्रमुख मस्जिदों के नाम बताइए। तो मोती मस्जिद आगरा और जामा मस्जिद दिल्ली शाहजहां के द्वारा निर्मित की गई है।
अकबर ने प्रार्थना गृह का निर्माण करा, कहाँ कराया, यह किस नाम से जाना जाता है? तो प्रार्थना गृह का जो निर्माण कराया था यह फतेहपुर सीकरी में करवाया था और इसको इबादत खाना के नाम से जाना जाता है। खानवा के युद्ध का क्या महत्व है? तो इस युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को हराकर समस्त उत्तर भारत पर प्रभुत्व स्थापित कर लिया था खानवा के युद्ध में। सातवीं सदी के प्रारंभ में किस शैव संत ने सर्वप्रथम तमिल साहित्य के लिए संगम शब्द का यूज किया? तो तिरुना तिरुनावुक्कारासु नययार या अप्पार, इन्होंने जो है सबसे पहले सातवीं शताब्दी के स्टार्ट में जो है तमिल साहित्य के लिए संगम शब्द का यूज किया था। इबादत खाना के विषय में आप क्या जानते हैं? तो अकबर द्वारा निर्मित ये भवन जहां पर अपने नए धर्म दीन इलाही के अनुयायियों के साथ चर्चा करता था, उसको इबादत खाना कहा जाता था। वह चालुक्य राजा कौन था जिसने हर्षवर्धन को नर्मदा के तट पर पराजित किया? तो पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा के तट पर हराया था। विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था में शिष्ट क्या था? तो शिष्ट जो था ये भू राजस्व था। किस दिल्ली सुल्तान ने घोषणा की कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता? तो अलाउद्दीन खिलजी ने बोला था कि राजा का कोई भी सगा संबंधी नहीं होता। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन कहाँ किया? तो पहला कन्नौज में किया था और दूसरा प्रयाग में। दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में से कौन नहर प्रणाली का जनक माना जाता है? तो गयासुद्दीन तुगलक को नहर प्रणाली का जनक माना जाता है। माउंट आबू के दिलवाड़ा में मंदिर किस स्थापत्य कला की उच्च कोटि के नमूने हैं? तो भारत के जैन स्थापत्य कला की कोटि के उच्च नमूने हैं। सत्रह सौ उनतालीस में किसने राजधानी दिल्ली के निवासियों का कत्ले आम का हुक्म दिया था? तो नाज, नासिर शाह ने कत्ले आम का हुक्म दिया था, जो दिल्ली में निवासी हैं। प्रसिद्ध ग्रंथ ललित विस्तर का संबंध किस धर्म से है? तो ललित विस्तर ये बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है। वत्स महाजनपद आधुनिक उत्तर प्रदेश के प्रयाग के पास काशी जनपद के दक्षिण पश्चिम में था। इसकी राजधानी यमुना के तट पर अवस्थित कौशाम्बी थी। आजकल इसे किस नाम से जाना जाता है? तो कौशाम्बी को कोशम कहा जाता है आजकल। किस मुगल शासक ने आमेर के राजपूत शासक जय सिंह को मिर्जा राजा सवाई सिंह की तथा अजीत सिंह को महाराणा की उपाधि प्रदान की और इजारेदारी प्रथा की शुरुआत की? तो जहांदार शाह ने 1712 और 1713 की बात है।